अबे क्या हुआ?
बैंचो Girlfriend iPhone 7 मांग रही है बैंचो।
खुद तो आज तक आईफोन के टट्टे नहीं देखे।
यार मेरे पास तो नोकिया 1100 है भाई, और वो भी मेरे दादाजी ने मेरी दादी को इसी फोन से पटाया था।
और खेतों में बुलाकर ठुकाई की थी।
और फिर दादाजी ने फोन पापा को दे दिया।
और उसके बाप ने इसकी माँ को होटल में बुलाया था, जिसकी वजह से ये पैदा हुआ था।
अबे ये कैसे हो सकता है? ये तो अपनी मम्मी पापा की शादी के 10 साल बाद पैदा हुआ,
और वो भी मेरे दादाजी ने नंबर डायल करके दिया था।
तभी तो इसकी शक्ल तुम्हारे दादाजी से मिलती है।
हाँ, ओ ये।
तुम साले मुझ पे हंस रहे हो। अब मैं इसकी बुआ के बारे में बताता हूँ। एक बार क्या हुआ, इसकी बुआ की ठरक जाग गई। पहले इसके घर के बाहर एक मोची बैठा करता था। वो पता है अब क्यों नहीं चल पाता? क्योंकि उस दिन इसकी बुआ ने उसका सारा ग्रीस खत्म कर दिया था। साले का डिमोशन हो गया बैंचो, चक्कू बनने चला तो खरबूजा बन के रह गया बैंचो।
तुम क्यों हंस रहा है? होती है।
तू बहुत हंस रहा है साले जलील, तेरी बहन के बारे में बताता हूँ। जिस दिन इसकी बहन की शादी हुई थी ना, उस दिन सारा मोहल्ला रो रहा था चिंगाड़ चिंगाड़ के, और एक आदमी हंस रहा था। और सुहागरात के बाद वही आदमी रो रहा था और सारा मोहल्ला हंस रहा था।
हमें होती है तो कुछ गर्लफ्रेंड और आईफोन के बारे में बात कर रहा था।
हाँ हाँ, अबे क्या बोल रहा था, बोलना।
अबे मैं तेरी बहन के बारे में नहीं, उस बहन की लोड़ी के बारे में कह रहा हूँ जिसको गिफ्ट में iPhone 7 चाहिए। खुद तो बाल कटाने के पैसे है नहीं बहन चोद, आईफोन अंदर डाल दूं उसके बहन चोद।
हाँ पता है, तू 10-10 रुपए में अपनी इज्जत नीलाम करता था। ये तो वही कहावत हो गई कि चला था जिगोला बनने और ये बन के लौटा।
अच्छा आईफोन में ऐसा क्या है?
घंटा है बहन चोद, ये चूतिया बनाने का एक नया इक्विपमेंट है। अच्छा एक बात बता, इसमें 1 लाख रुपए का ऐसा है क्या बहन चोद? कैमरा है, इससे पहले वाले में नहीं था क्या? कहते हैं वाटर प्रूफ है। अब साला एक बात बताओ, कौन साला इतना बड़ा चूतिया है जो अंडर वाटर जाके बात करेगा? अखंड चूतिया पर बहन चो।
अबे वो एक्सपीरिया दिया था उसका क्या हुआ?
अबे तुझे मैंने जो दादाजी की बवासीर के इलाज के लिए पैसे दिए थे, तूने वो अपनी गर्लफ्रेंड की डिमांड में खुसेर दिए।
तो तूने दिए थे इसको 50,000 रुपए?
हाँ मैंने ही दिए थे। कह रहा था कि दादाजी के बवासीर हो गई है, इसने उन्हें किसी घर की बुड्ढे के साथ आपत्तिजनक स्थिति में देख लिया है। दादाजी कहीं घर की इज्जत तार तार न करते, इसलिए इसे उनके इलाज के लिए पैसे चाहिए।
हाँ मैं तभी तो सोचता हूँ कि जो 2 रुपए बचाने के लिए सुलभ शौचालय नहीं जाता, कुत्तों की तरह दीवार गीली कर देता है, वो इतने पैसे कहाँ से लाया?
अगर इतने प्यार से अपने बाप को बुलाता तो वो तेरे को 1000 रुपए का नोट दे देता, मस्त जीबी रोड में जाके अपनी ट्रक मिटा लेता।
तू तो बोल ही मत बहन चो, मेरी जिंदगी में जितने भी कांड हुए हैं ना, वो सब तेरी वजह से हुए हैं।
अबे एहसान फरामोश, याद है तुझे राधिका मैडम से सेटिंग कराई थी तेरी?
हाँ हाँ, वो सुनहरे बालों वाली ब्लू आईज हिप्नोटाइज करती है मैनू। वो क्या उनका चलना उठना बैठना मस्त एकदम बला की खूबसूरत थी वो यार।
हाँ भाई, ये साला मुझे कहता था कि वो तुझे प्यार करती है, तभी तो बार बार मौका ढूंढती है तेरा नाम बुलाने का। पूरी क्लास में सिर्फ मेरा ही काम पूरा नहीं होता था तो वो मुझे ही पीटा करती थी। उसके लिए कहता था कि मैडम तो मौका ढूंढते तुझे छूने का पगले। उसने कहा कि मैडम को प्रपोज कर दे,
तो तो फिर
तो फिर मैंने प्रपोज कर दिया बहनचो।
वो गोर तो फिर मैडम ने दी।
ओ या
गाली?
वो तो मेरे पापा ने दी।
अखंड नहीं बहन चुटियापा बहन चोद, ये बाप कहां से बीच में आ गया?
हुआ यूं कि मैडम शिकायत लेके मेरे घर पहुंची। हाँ, पापा गन लोड करके गोली फायर करने के लिए तैयार थे बाथरूम में। वाह की छू।
अंधे को क्या चाहिए, दो बूंद।
मुझे लगा आंखें चाहिए।
अबे अब आगे सुन, पापा बाथरूम में लीजा का इंतजार कर रहे थे और पापा ने मैडम को लीजा समझ के अंदर खींच लिया। मैडम बाहर खींचे, पापा अंदर खींचे, मैडम बाहर खींचे, पापा अंदर खींचे। बड़ी मुश्किल से मैडम अपनी इज्जत समेट के भागी।
ओ ये इसका बाप तो एक नंबर का मैडम चोद निकला।
अरे तू इसको छोड़, आईफोन के बारे में बता यार।
हाँ यार, इस गांड जैसे मुंह वाले के चक्कर में सब भूल गया यार।
और आईफोन में क्या क्या फीचर बताए उसने?
कहती है इसमें दो स्पीकर हैं, एक ऊपर एक नीचे।
ओ या तूने उसे कितनी बार ऊपर नीचे किया है?
अरे वो टाइम भूल गए जब चाइना के फोनों में 10-10 स्पीकर आया करते थे वेंचो। लोगों ने अपनी शादी में डीजे लगाने बंद कर दिए थे वेंचो। ये साले अब दो स्पीकर लाके खुश हो रहे हैं। और अभी तो चूतियापों की एक लंबी फेयर लिस्ट है। आज के आधुनिक समय में ऐसा कौन सा फोन है जिसमें कैमरा नहीं है? और बड़ा वाला काट रहा है ये बता के कि कैमरा 12 मेगापिक्सल है। ओ my God, 12 megapixel. 12 megapixel तो अन्ना हजारे जब अनशन पे बैठे थे और उन्होंने अपना अनशन इस बात पे तोड़ा था कि 12 मेगापिक्सल के सारे फोन यहीं दफन कर देंगे। इतने फीचरों में एक फीचर काम का भी है, ये फीचर है इमेज स्टेबलाइजेशन। क्योंकि हम सबके हाथ मुठ मार मारकर ऑटोमेटिकली वाइब्रेशन मोड पे चले गए हैं। क्योंकि जब हम फोटो खींचते हैं तो चेहरे के अलावा किसी और जगह की फोटो आ जाती है।
हाँ ये तो मेरे लिए बहुत अच्छा है। मैंने तो पड़ोस वाले गुप्ता जी की खिड़की से जब उनका नौकरानी के साथ MMS बना रहा था और गुप्ता जी ने अपनी नौकरानी को घोड़ी बना रखा था, और जब मैंने उनका MMS देखा तो ऐसा लग रहा था कि भयंकर भूकंप से गुप्ता जी ने अपनी नौकरानी को बाहर निकाल रहे हैं, घर से बाहर निकाल रहे हैं, बचाने के लिए, बजाने के लिए नहीं। ओ ये
मैंने तो तेरे को पहले ही कहा था, कुत्ता पाल, बिल्ली पाल, यहाँ तक के हाथी पाल, पर गर्लफ्रेंड मत पाल। साला 100 हाथी के बराबर पड़ती है गर्लफ्रेंड जाके।
हाँ भाई सही बोला बहनचो, कहीं आप मेरी तरह चूतिया ना बन जाएं। इसलिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।
दोस्तों मैं हूं सिड, पूरा नाम सिद्धार्थ। आज मेरी जो ये हालत है इस
ये शोशो की बदबू कहाँ से आ रही है?
बदबू आ रही है पर गीला नहीं हुआ।
डायपर लगा के रख।